हेलो स्टूडेंट्स, गुड मॉर्निंग। देखिए, कल के लेक्चर में जो हमने डिस्कस किया था, लास्ट टॉपिक था, वो प्रतिवर्ती क्रिया और प्रतिवर्ती चाप था, जो मैंने आपको बताया था कि एक इम्पोर्टेंट टॉपिक है, जिसमें हमने ये पढ़ा था कि किसी भी अचानक से पैदा हुए उद्दीपन के कारण जो शरीर अनुक्रिया करता है, अचानक से पैदा हुए उद्दीपन के कारण जो शरीर अनुक्रिया करता है, उसको हम क्या कहते हैं? प्रतिवर्ती क्रिया कहते हैं। और उस प्रतिवर्ती क्रिया में जो भी तंत्रिका कोशिकाओं का पथ होगा, रास्ता होगा, उसको हम क्या कहते हैं? में प्रतिवर्ती चाप कहते हैं। ठीक है, ये मैंने आपको रास्ता दिखाया था कि त्वचा जो होगी, ये मैंने आपको लास्ट में प्रतिवर्ती क्रिया के बारे में बताया था कि ये प्रतिवर्ती क्रिया है जिसमें एक ग्राही अंग त्वचा होगी जो अचानक से गर्म प्लेट को छू लेती है तो संवेदी तंत्रिकाओं द्वारा संदेश जाता है और ये प्रतिवर्ती क्रिया जो है वो मेरुरज्जु द्वारा नियंत्रित होती है। ये आपका एनसीईआरटी का प्रश्न था। आगे जो हम पढ़ने वाले हैं वो है तंत्रिका कोशिका यानी कि न्यूरॉन के बारे में। देखिए, एक जिस तरीके से आप लोग आप लोग पढ़ चुके हैं कि शरीर की संरचनात्मक इकाई कोशिका होता है, कोशिका होती है, और हमने पढ़ा कि अभी उत्सर्जन तंत्र में जो हमारी किडनियाँ होती हैं जिनको आप वृक्क कहते हैं, उनकी संरचनात्मक और क्रियात्मक इकाई को हम वृक्काणु कहते हैं, जिसको इंग्लिश में नेफ्रॉन कहा जाता है। इसी प्रकार जो तंत्रिका तंत्र है, हमारा समन्वय केंद्र है, जो हमारा मस्तिष्क है, उनकी जो क्रियात्मक इकाई है उसको न्यूरॉन या तंत्रिका कोशिका कहा जाता है। देखिए, तंत्रिका कोशिका की संरचना में ये है कि ये मुख्य जो होता है, कोशिका का मुख्य भाग ये होता है जिसमें केंद्रक मौजूद होता है। ठीक है, इसके आगे बाल जैसी संरचनाएं निकली होती हैं जिनको द्रुमिका कहा जाता है। आपको आगे पता लग जाएगा कि इनका सबका कार्य क्या क्या है। एक लंबी छड़नुमा संरचना होती है जो इस मुख्य कोशिका वाले भाग से जुड़ी होती है, जिसको तंत्रिकाक्ष कहते हैं। और अंतिम सिरे में भी बाल जैसी संरचनाएं होती हैं जिनको हम तंत्रिका का अंतिम सिरा कहते हैं। तंत्रिका कोशिका जो ये है ऊपर, ये तंत्रिका तंत्र की संरचनात्मक और क्रियात्मक इकाई है। इसके बाद आगे देखिए, न्यूरॉन के भाग कौन कौन से हैं। सबसे पहले मैंने आपको बताया द्रुमिका है, ये बाल जैसी संरचनाएं जो मैंने ग्रीन पेन से दिखा रखी हैं, ये हैं कोशिका काय से निकलने वाली धागे जैसी संरचनाओं को द्रुमिका कहा जाता है। ये आगे आपको पता लगेगा कि काम क्या है। कोशिका काय, ये जो मुख्य कोशिका का भाग है ये वाला, इसको कोशिका काय कहा जाता है, जिसके अंदर केंद्रक स्थित होता है। द्रुमिका द्वारा प्राप्त सूचनाएं तंत्रिकाक्ष में स्थानांतरित करवाने का काम कौन करता है? कोशिका काय करता है। देखिए मैंने लिख रखा है ये कोशिका काय। ठीक है, तंत्रिकाक्ष क्या है? तंत्रिका अक्ष, इसको अगर आप दो भागों में विभाजित करना चाहेंगे तो तंत्रिका अक्ष बनेगा, यानी तंत्रिका कोशिका का अक्ष। तो ये छड़ जैसी संरचना है जिसमें आने वाली जो सूचनाएं हैं, जैसे हमने हमें किसी ने पीछे से आवाज़ दी है, या हम बोल को आते हुए देख रहे हैं, या हमें किसी ने छुआ है, जिस भी प्रकार की ज्ञानेंद्रिय से हम सूचनाओं को ग्रहण करते हैं, वो जो सूचनाएं हैं वो तंत्रिका अक्ष में विद्युत आवेग के रूप में आगे बढ़ती हैं। हमने आगे भी लिख रखा है, साइनेप्स क्या होता है, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, आपको समझ में आएगा। आगे मैंने डायग्राम भी बना रखा है कि साइनेप्स दो तंत्रिकाओं के मध्य में जो एक गैप होता है, एक बीच का स्थान होता है, उसको साइनेप्स कहते हैं, दो तंत्रिका कोशिकाओं में। और वो तंत्रिका कोशिकाएँ कैसे जुड़ी होंगी कि एक तंत्रिका का सबसे आगे वाला भाग और दूसरी तंत्रिका का सबसे पीछे वाला भाग, उन दोनों के बीच में जो खाली जगह होगी उसको हम साइनेप्स कहते हैं। इसी को हिंदी में अंतर्ग्रंथन बोला जाता है। और इस अंतर्ग्रंथन में ये एक इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि अंतर्ग्रंथन में सूचनाओं का आदान प्रदान कैसे होता है। तो अंतर्ग्रंथन में सूचनाओं का आदान प्रदान रासायनिक पदार्थों के द्वारा होता है और तंत्रिका के अंदर सूचनाओं का आदान प्रदान विद्युत आवेग के द्वारा होता है। देखिए ये चित्र है, एक तंत्रिका कोशिका ये है, ये इसका अंतिम सिरा है, गौर से देखिए ये इसका अंतिम सिरा है। अगली तंत्रिका कोशिका की जो ध्रुमिकाएं हैं, ये जो मैंने लाल पेन से बॉक्स बना रखा है, इस स्थान को हम क्या कहते हैं, साइनेप्स या सिनेप्स भी बोलते हैं हिंदी में, वैसे साइनेप्स होता है और अंतर्ग्रंथन बोला जाता है। ठीक है, इसका मैंने स्ट्रक्चर बड़ा करके ये दिखा रखा है कि मान लीजिए ये है, ये एक तंत्रिका का अंतिम सिरा है, पहले वाली इधर कोई तंत्रिका थी उसका अंतिम सिरा है, और ये दूसरी तंत्रिका का ध्रुमिका भाग है जो बाल जैसी संरचनाएं हैं, उनके बीच में जो गैप है उसको हम क्या कहते हैं, साइनेप्स कहते हैं, अंतर्ग्रंथन कहते हैं। ये जो है ये भी अंतर्ग्रंथन ही है। इसके अंदर क्या होता है कि तंत्रिका कोशिकाओं में अंतिम सिरे में ये जो छोटे-छोटे आपको अणु दिखाई दे रहे हैं, इनमें एक रासायनिक पदार्थ भरा है। जब सूचनाएं इस जगह से और इस तंत्रिका में जाएंगी तो इस रासायनिक पदार्थ के माध्यम से जाती हैं। इसमें रासायनिक पदार्थ है जो इनके बीच के खाली स्थान में क्या करता है, सूचनाओं का या संकेतों का आदान प्रदान करता है। ठीक है, चित्र आ गया आपको समझ में। आगे बढ़ते हैं कि जो विद्युत संकेत हैं, विद्युत संकेत यानी कि जो तंत्रिका कोशिकाएं हैं वो विद्युत आवेगों द्वारा सूचनाओं को आगे बढ़ाती हैं, उनकी क्या-क्या सीमाएं हैं, क्या-क्या कमियां हैं। तो सबसे पहले तो ये है कि ये जो विद्युत संवेग है ये सिर्फ उन्हीं कोशिकाओं तक पहुंच सकता है जो तंत्रिका तंत्र से जुड़ी हुई हैं। दूसरी बात यह है कि एक बार अगर किसी कोशिका ने विद्युत आवेग शुरू कर दिया है तो उसको नया विद्युत आवेग शुरू करने में टाइम लगता है, समय लेती है। और तीसरा है कि पौधों में कोई तंत्रिका तंत्र नहीं होता, फिर भी उनमें कार्य जो होता है वो सुचारू रूप से चलता है। ये उनकी विद्युत की सूचना सीमाएं हैं, विद्युत संकेत की यानी कि तंत्रिका तंत्र की सीमाएं हैं। हमने शुरू में ही चैप्टर के शुरू में आपको बताया था कि जो मानवों में, जंतुओं में जो समन्वय होता है वो दो प्रकार से होता है, एक तंत्रिका कोशिकाओं के द्वारा, एक अंतःस्रावी ग्रंथियों के द्वारा। अंतःस्रावी ग्रंथियां क्या करेंगी, कुछ रासायनिक पदार्थों का स्रावण करती हैं, छोड़ती हैं, जिससे कि हमारा समन्वय सुचारू रूप से हो पाता है। तंत्रिका कोशिकाओं में ये एक फिर से मैंने उस लाइन को जो मैंने आपको पहले भी बताई थी उसको मैं एक बार एक साथ लिख रहा हूँ कि तंत्रिका कोशिकाओं के अंदर जो सूचनाएं होती हैं कोशिका के अंदर वाले हिस्सों में, वो विद्युत आवेगों से स्थानांतरित होती हैं, जबकि दो कोशिकाओं के मध्य जो साइनेप्स होता है अंतर्ग्रंथन, उसमें सूचनाएं रासायनिक पदार्थों द्वारा स्रावित होती हैं। ये सारा जो आपका पाठ था ये मानव में तंत्रिका तंत्र यानी कि जंतुओं में तंत्रिका तंत्र के बारे में था। अगला जो टॉपिक हम डिस्कस करने वाले हैं वो है पौधों में समन्वय के बारे में। तो देखिए यह है पौधों में समन्वय। पादपों में तंत्रिका उत्तक और तंत्रिका कोशिकाएँ अनुपस्थित होती हैं, मैंने पहले बताया आपको। इसलिए पादपों में समन्वय, जो पौधों के विभिन्न अंगों में जो समन्वय है वो किन के द्वारा होता है? रासायनिक पदार्थों के द्वारा होता है। और इन पदार्थों को हम क्या कहते हैं? पादप हार्मोन कहते हैं। पौधा जो है वो दो प्रकार की गतियाँ दिखाता है। पहली गति वो होगी जो पौधे की वृद्धि पर आधारित है, जैसे पौधे की लंबाई बढ़ती है हमें दिखाई देती है, पौधा वृद्धि कर रहा है। जड़ें जो हैं वो और गहराई तक जाती हैं, हमें दिखाई देता है। ठीक है, शाखाओं की लंबाई बढ़ती है वो हमें दिखाई देता है। तो ये सब चीज़ें क्या है, ये सब चीज़ें पौधे में जो फल का आकार होता है वो पहले छोटा होता है, फिर धीरे धीरे जैसे जैसे उसमें भोजन बनता जाएगा वो बड़ा होता जाएगा। तो ये सब क्या है, पौधे दो प्रकार की गतियाँ दिखाता है। एक जो वृद्धि पर आधारित गति होती है, वृद्धि पर आधारित मतलब जब पौधे की वृद्धि होगी तो वो गति भी आपको दिखाई देगी। दूसरी होती है वृद्धि से मुक्त गति, यानी कि ये गतियाँ वो होती हैं जो वृद्धि पर आधारित नहीं होती। जैसे पत्तियों का सिकुड़ना, छुई मुई एक पौधा है जिसको अगर आप टच करेंगे तो वो अपनी पत्तियों को सिकोड़ लेता है, इकट्ठा कर लेता है। या कुछ पौधे ऐसे होते हैं जो रात के समय अपने फूलों को बंद कर लेते हैं और सुबह जैसे ही धूप खिलती है उसमें अपने पौधों को, फूलों को वापस खोल देता है। तो इससे इन गतियों से पत्तियों का सिकुड़ना है, फूलों का खिलना या बंद होना है, उन गतियों का पौधे की वृद्धि से कोई लेना देना नहीं है। यानी कि वो गतियाँ जो पौधे की जो गतियाँ हैं वो वृद्धि से मुक्त गतियाँ हैं, वृद्धि पर आधारित नहीं होती। तो सबसे पहले हम वृद्धि से मुक्त गतियों के बारे में पढ़ते हैं। जैसे मैंने ये आपको एक सैंपल सा चित्र बना के दिखाया हुआ है कि ये छुई मुई का पौधा था जिसमें पत्तियाँ खुली हुई थी। जैसे ही आप इसको टच करना चाहेंगे क्या हो जाएँगी, पत्तियाँ अपनी सिकोड़ लेता है। इसको हम क्या कहेंगे, वृद्धि से मुक्त गतियाँ कहेंगे। इनका पौधे की वृद्धि के साथ कोई लिंक नहीं है, कोई कनेक्शन नहीं है। ये वह गतियाँ होती हैं जिसमें उद्दीपन के लिए तत्काल अनुक्रिया होती है। उद्दीपन, उद्दीपन कोई भी वह कारक है जिसके लिए हम अनुक्रिया करते हैं। मैंने आपको बताया था, चाहे वो हमारे लिए आवाज़ सुनना है, चाहे किसी चीज़ को देखना है, चाहे किसी चीज़ को छूना है, कुछ भी वो कारण, कुछ भी वो परिवर्तन जो हमें अनुक्रिया करने पर मजबूर करता है उसको हम उद्दीपन कहते हैं। तो यहाँ पे जो हमारा स्पर्श है वो क्या है, उद्दीपन है, और उसके तुरंत तत्काल अनुक्रिया होती है। पौधा क्या करता है, अपनी पत्तियों को सिकोड़ लेता है। तो छुई मुई पौधे की पत्तियों को छूते ही पौधा अपनी पत्तियाँ सिकोड़ लेता है, ये तत्काल अनुक्रिया है, ये वृद्धि से मुक्त गतियाँ हैं। और ये होती कैसे हैं, एक्चुअल में क्या होता है कि जैसे ही पौधे को छुआ जाता है तो जो पौधे में संवहन ऊतक होते हैं, जाइलम और फ्लोएम, वो कुछ रासायनिक पदार्थों का परिवहन करते हैं और जिसकी वजह से पर्णवर्त, पर्णवर्त ये जहाँ से ये पत्तियाँ मेन तने के साथ जुड़ी होती हैं इसको पर्णवर्त कहते हैं। ये हिस्सा जो है पर्णवर्त में क्या होगा, जल की मात्रा कम हो जाएगी। यहाँ पे मैंने परिवर्तन लिखा हुआ है, जल की मात्रा कम हो जाएगी और कम हो जाएगी तो क्या हो जाएगा, पत्तियाँ सिकुड़ जाएँगी। अर्थात वृद्धि से मुक्त गतियाँ जो होती हैं उनके पीछे का मुख्य कारण क्या है कि पौधे की कोशिकाओं में जल की मात्रा में परिवर्तन होता है और इसलिए वो गतियाँ हो जाती हैं। जो वृद्धि से मुक्त गतियाँ हैं उनमें कोशिकाओं में जल की मात्रा कम होती है और इन गतियों को अनुकुंचन गति भी कहते हैं। क्योंकि यहाँ पे क्या हो रहा है, अगर आप इसको देखना चाहेंगे तो आप ये कह सकते हैं कि सिकुड़ने का मतलब संकुचन होना है। तो पौधे की पत्तियाँ जो हैं वो संकुचित हो जाती हैं, फूल जो है वो रात के टाइम बंद होंगे तो वो भी संकुचित हो गए हैं। तो यहाँ कुंचन जो शब्द है वो संकुचन से आया है। अनुकुंचन गतियाँ जो हैं वो हो जाती हैं जो वृद्धि से मुक्त होती हैं, वृद्धि का इनमें कोई रोल नहीं होता, कोई कनेक्शन नहीं होता।
दूसरी प्रकार की जो गतियाँ होती हैं पौधे में, वो दिशिक गतियाँ होती हैं या अनुवर्तन गति कह सकते हैं हम इनको। ये वो गतियाँ हैं जो पौधे की वृद्धि के ऊपर निर्भर करती हैं। पौधे में वृद्धि होगी तभी वो गतियाँ होंगी। तो यह वह गतियाँ होती हैं जो वृद्धि पर आश्रित होती हैं। ये गतियाँ जो होंगी पौधे के विभिन्न भागों में, ये खास दिशा की तरफ या उस दिशा से विपरीत होंगी। और आपको आगे पता लगेगा, हमने तीन प्रकार की लिख रखी हैं। तो अनुवर्तन गतियां या दिशिक, दिशिक जो वर्ड है वो दिशा से आया है। दिशा की तरफ या दिशा के विपरीत जो गतियां होंगी उनको हम अनुवर्तन गति कहते हैं। ये वृद्धि के कारण होती हैं, पौधे के भागों में वृद्धि होगी तब ये गतियां होंगी। और अनुवर्तन के कारक कि किधर हो रहे हैं, किस वजह से वो एक पर्टिकुलर एक विशेष दिशा में पौधा बढ़ रहा है या उसके विपरीत बढ़ रहा है, उसके आधार पर क्या होता है, अनुवर्तन गतियां तीन प्रकार की होती हैं। सबसे पहले देखिए प्रकाश अनुवर्तन। प्रकाश अनुवर्तन क्या होगा, पौधे के विभिन्न भागों में प्रकाश की वजह से होने वाली गतियां प्रकाश अनुवर्तन कहलाएंगे। अनुवर्तन का मतलब एक विशेष दिशा में है ये, और प्रकाश हो गया तो प्रकाश की दिशा में। तो आपको ये पता है कि ये जो पौधे का जड़ तना वाला भाग होता है ये प्रकाश की तरफ गति करता है। यहाँ पे मान लीजिए कोई प्रकाश का स्रोत होगा, सूरज भी कह सकते हैं हम, ये प्रकाश का स्रोत होगा तो ये पौधा इधर प्रकाश की तरफ गति करता है। तो जो, जो गति प्रकाश की तरफ होगी, की तरफ मैंने हरे पेन से लिख रखा है की तरफ, तो वह धनात्मक प्रकाश अनुवर्तन दिखाएगा। और जो पौधे की प्रकाश के विपरीत होगी, जैसे जड़ जो है, प्रकाश तो ऊपर है ना, जड़ें नीचे जाती जाती हैं, नीचे की तरफ फैलती हैं, मतलब उससे विपरीत दिशा में फैलेंगी तो वो ऋणात्मक प्रकाश अनुवर्तन कहलाएगा। उदाहरण जड़, जड़ों में जो गतियां होती हैं वो ऋणात्मक प्रकाश अनुवर्तन होता है, तने में जो गति होती है वो धनात्मक प्रकाश अनुवर्तन होता है। इसी प्रकार गुरुत्वानुवर्तन है। गुरुत्वानुवर्तन नाम से ही पता लग रहा है कि गुरुत्वाकर्षण बल की वजह से जो गतियां होंगी, पौधा एक पृथ्वी क्या करती है, पृथ्वी हर वस्तु को अपनी तरफ खींचती है और वो उसके गुरुत्वाकर्षण बल की वजह से होता है। तो गुरुत्वाकर्षण बल का मतलब पृथ्वी के केंद्र की तरफ जो बल लगता है उसको हम गुरुत्वाकर्षण बल कहते हैं। तो यहाँ पे क्या होगा, उसकी वजह से जो गतियाँ होंगी वो गुरुत्वानुवर्तन गतियाँ कहलाएंगी। पौधे का वह भाग जो गुरुत्वाकर्षण बल की दिशा में, ये मैंने बल की दिशा इसको अंडरलाइन किया हुआ है, जो बल की दिशा में गति करेगा, जिधर बल लग रहा है उधर ही गति करेगा तो वह धनात्मक कहलाएगा, धनात्मक गुरुत्वानुवर्तन आएगा यहाँ, गुरुत्वानुवर्तन। और उसको हम क्या कहते हैं, जड़। जड़ आपको पता है गुरुत्वानुवर्तन नीचे की तरफ लगता है गुरुत्वाकर्षण बल, और नीचे की तरफ ही जड़ बढ़ रही है तो धनात्मक है, और तना जो है वो उसके विपरीत दिशा में बढ़ रहा है तो वो ऋणात्मक गुरुत्वानुवर्तन हो जाएगा। तीसरा भाग है जलानुवर्तन। पौधे के विभिन्न भागों में जल की वजह से होने वाली गतियां जलानुवर्तन कहलाती हैं, जलानुवर्तन गतियां कहलाती हैं। जल पौधे को कहाँ से मिलता है, मिट्टी से मिलता है। तो मिट्टी की तरफ कौन बढ़ेगा, जड़ बढ़ती है, तो वो धनात्मक जलानुवर्तन कहलाएगा। जिस भाग में जल की दिशा में गति होती है, पौधे का वह भाग जो जल की दिशा में गति करता है, जल कहाँ है, जड़ की तरफ, नीचे जमीन की तरफ, तो जमीन की तरफ गति पौधे के कौन से भाग की होती है, जड़ की होती है, तो इसलिए वह धनात्मक जलानुवर्तन है। और जो भाग जल के विपरीत दिशा में गति करता है, जल नीचे है और वो भाग ऊपर की तरफ बढ़ेगा तो वो ऋणात्मक जलानुवर्तन कहलाएगा। उदाहरण है तना। अगला जो टॉपिक है हम डिस्कस करेंगे वो है पादप हार्मोन्स के बारे में, जो पौधे की वृद्धि में सहायक होते हैं। पौधे की जितने भी प्रकार के पौधे में समन्वय और वृद्धि के जो भी कारण हैं उनमें जो पादप हार्मोन्स होते हैं उनके बारे में हम पढ़ेंगे। आज के लिए इतना ही, thank you.